दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताने वाली हूँ, अगर उसका सेवन आपने करना शुरू कर दिया तो अब जिंदगी में आपको कोई बीमारी नहीं होगी। दोस्तों, अल्बर्ट आइंस्टाइन ने क्या खास बात कही है, बिना स्वस्थ जीवन जीवन नहीं होता, बल्कि ये दुख और आलस की अवस्था होती है। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ, स्वस्थ रहने के लिए सिर्फ एक चीज काफी है। हमारा शरीर जो है वात, पित्त और कफ के बिगड़ने से बीमार होता है। तो दोस्तों, अगर आपको जॉइंट में गैप हो चुका है, यानी कि जोड़ों में दर्द रहता है, घुटनों में दर्द रहता है, या फिर डायबिटीज की समस्या हो चुकी है, अर्थराइटिस या ओस्टियो अर्थराइटिस हो चुका है, बुरा cholesterol बॉडी में बढ़ता है, या आपका खून साफ नहीं है, आपको स्किन की कोई भी परेशानी हो चुकी है, या फिर आपको सर्दी जुकाम बहुत जल्दी हो जाता है, दोस्तों आपकी इम्यूनिटी सिस्टम कमजोर पड़ चुकी है, तब भी ये सिर्फ एक चीज आपके लिए बहुत फायदेमंद है। दोस्तों, ये सिर्फ एक चीज वात, पित्त और कफ तीनों चीजों को अकेली ही बैलेंस में कर देती है। अगर ये बिगड़ जाए तीनों की तीनों चीजें तो 148 तरह के रोग दे देती हैं। दोस्तों, ये पुराने से पुराने अर्थराइटिस को ठीक करने की काबिलियत रखती है। वीडियो के एंड में मैं आपको ये बताऊंगी कि घुटनों के दर्द को पूरी तरह से दूर करना है तो सिर्फ एक मिनट ये एक्यूप्रेशर पॉइंट भी आपने जरूर प्रेस करने हैं। तो दोस्तों, ये सिंगल और सिर्फ एक चीज है दोस्तों, गोमूत्र। गोमूत्र के अंदर एक रिसर्च से ये चीज सामने आई कि इसके अंदर सबसे ज्यादा पानी होता है। इसके अलावा इसमें calcium, sulphur, iron, magnesium, manganese और पोटेशियम होता है। ये 18 तरह के माइक्रो न्यूट्रिएंट हमारी बॉडी के लिए बहुत जरूरी हैं। दोस्तों, अगर किसी भी इंसान के जोड़ों में गैप हो चुका है तो उसको रोजाना गोमूत्र का सेवन जरूर करना है। कितनी मात्रा में करना है तो 3 से 4 चम्मच गोमूत्र आधे गिलास नॉर्मल पानी के अंदर मिक्स करके सुबह खाली पेट ही लेने हैं और किसी टाइम नहीं। दोस्तों, बॉडी को डिटॉक्स करने का सबसे अच्छा साधन है ये। इसके अलावा बुरा cholesterol बढ़ना आजकल बहुत आम सी समस्या हो चुकी है। हर एक इंसान ये कह रहा है मुझे बुरा cholesterol बढ़ता है, मेरा खून गाढ़ा होता जा रहा है। दोस्तों, इसके लिए आपको रोजाना सिर्फ 3 से 4 चम्मच गौमूत्र का सेवन करना है। इसके अलावा अगर त्वचा की कोई भी समस्या है, खाज खुजली बहुत ज्यादा होती है, सोराइसिस, एक्जिमा हो चुका है, तो भी दोस्तों आपको रोजाना इस गौमूत्र का ही सेवन करना है। कुछ लोगों के घुटने बहुत तेज दर्द करते हैं, घुटनों के तेज दर्द को ठीक करने के लिए भी आपको सिर्फ 15 दिन के लिए इसका इस्तेमाल करना है। अगर आपको अर्थराइटिस नहीं है, सिर्फ घुटने ही दर्द करते हैं, तो घुटनों के दर्द को ये 15 दिन के अंदर ठीक कर देता है। इसके अलावा कुछ लोगों को खांसी जुकाम 20 साल 25 साल पुराना है, यानी कि जुकाम ठीक ही नहीं होता, तो दोस्तों ऐसी कंडीशन के अंदर भी आपको रोजाना गोमूत्र का सेवन जरूर करना है।
गोमूत्र इतना ज्यादा कारगर है, वाग्भट ऋषि जी ने इसके बारे में कहा है कि ये वात के सभी रोगों को दूर करता है, कफ के सभी रोगों को दूर करता है और ये पित्त के भी सभी रोगों को दूर करता है। दोस्तों, अगर आपको ये समस्याएं हैं, यानी आपकी इम्यूनिटी कमजोर है, बहुत जल्दी आपको कोई भी तकलीफ हो जाती है, तो रोजाना गोमूत्र का सेवन कीजिए। और एक स्वस्थ इंसान भी एक दिन छोड़कर एक दिन, यानी कि हफ्ते में तीन बार गोमूत्र का सेवन जरूर करें। तो दोस्तों, ये तो थे गोमूत्र के फायदे। अब मैं आपको ऐसे दो एक्यूप्रेशर पॉइंट बताने जा रही हूँ जो आपने रोजाना सिर्फ एक मिनट के लिए प्रेस करने हैं और घुटनों का दर्द उसी टाइम दर्द का निवारण हो जाएगा। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको हाथ में दिखाने जा रही हूँ। तो दोस्तों, आपने हाथ को उल्टा कर लेना है और हाथ की सबसे छोटी वाली जो फिंगर होती है उसके एंड में मैं आपको डॉट, चार डॉट लगा के दिखा रही हूँ। दोस्तों, इस पूरी की पूरी चार डॉट वाली जो लाइन है, दिन में एक बार प्रेस करना है एक मिनट के लिए। ऐसा आपने दोनों हाथों में करना है। ये घुटनों के दर्द को ठीक करता है। इसे दबाने पर अगर दर्द हो तो आप समझ लीजिए आपने सही पॉइंट को प्रेस किया है। दोस्तों, इसके अलावा पैर में भी सेम पॉइंट है। पैर में भी आपने दोनों पैरों पर करना है। पैर की सबसे छोटी वाली जो टो होता है, सबसे छोटी वाली लिटिल फिंगर होती है, वहां एंड में, बिल्कुल एंड में चार डॉट लगाकर आपको दिखाए जा रहे हैं, यहाँ आपने प्रेस करना है। दोस्तों, दिन में एक से दो बार आप प्रेस कर सकते हैं, सुबह शाम करके। दोस्तों, ये इंफॉर्मेशन, ये जानकारी यहीं तक थी। मैं उम्मीद करती हूँ, आशा करती हूँ कि ये आपके लिए काफी फायदेमंद होगी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी, आपके काम की है, तो आप इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।